नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel king pharmacy में। मैं सुरेश kumawat pharmacist आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। मैं आज आपके लिए बहुत ही बढ़िया वीडियो लेकर आया हूं जो है घमौरिया के ऊपर। घमौरिया क्या होती है, कैसे होती है और इससे कैसे बचा जा, जा सकता है और इसका एलोपैथिक Treatment क्या होता है, आज के वीडियो में मैं आपको ये बताने वाला हूँ। प्लीज़ वीडियो को स्किप ना करें, वीडियो को पूरा देखें। ये वीडियो आपके लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट होने वाला है। अब तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लो एंड बेल आइकन को प्रेस कर लो ताकि हमारी आने वाली इसी तरह की मेडिकल वीडियो आपको सबसे पहले मिल जाए। अब बिना देरी किए हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। घमौरिया क्या होती है और कैसे होती है। अब जनरली आपको पता होगा घमौरिया अपने शरीर से यानी कि किसी इन्फ्लामेशन या इन्फ्लामेशन यानी कि सूजन के द्वारा बाहर निकलती है। ये पसीने के द्वारा यानी कि अपने पसीने की नलिकाएं होती है वो बंद हो जाती है और त्वचा की सतह पर आसानी से नहीं पहुंच पाती है। यह त्वचा की सतह के नीचे वाले यानी कि फर्श होता है, नीचे वाले फर्श पर यानी कि अपना पसीने अच्छे तरह से नहीं जा पाता है, जिसके कारण अपने शरीर पर यानी कि अपनी त्वचा पर हल्के सूजन या हल्के दाने हो जाते हैं। वैसे आमतौर पर गमोनिया, घमौरिया त्वचा की एक ऐसी स्थिति है जो अपने बच्चों और वयस्कों यानी कि बूढ़े लोगों को यानी कि गर्म और आंद्र मौसम जैसे गर्मियों के मौसम की स्थिति में होती है। जब आप, जब आपके रोम यानी कि छिद्र बंद हो जाते हैं और पसीना नहीं निकल पाता है तो ये आपको घमौरिया हो जाता है। अब घमौरिया से कैसे बचा जा, जा सकता है, इसके लिए अपन बात करते हैं। जैसे रोज़ ठंडे पानी से नहा, नहाना चाहिए और हो सके तो दिन में दो बार भी नहा सकते हो। पंखे का इस्तेमाल करना चाहिए और अंदरूनी हिस्सों को विशेषकर देखभाल करना चाहिए। यदि घमौरिया विशेषकर ज़्यादा हो रखी है यानी कि संक्रमण हो चुका है तो आप प्लीज़ doctor से संपर्क करें। हमारी तरफ से घमौरिया का एक छोटा सा Treatment है, आप इसका, आप इसे नॉलेज के रूप में धारण करें, ना कि आप सेल्फ medicine यूज करने के लिए यूज करें। हमारे वीडियो मेडिकल के लिए और medical knowledge के लिए बनाए जाते हैं। सबसे पहले घमौरियों के इलाज के लिए एक लोशन का यूज करते हैं जो है केलाड्रिल लोशन। केलाड्रिल लोशन में ये लोशन यानी कि त्वचा की एलर्जी, जनल और कीड़े वगैरह काटने से या धूप की कालिमा वगैरह के लिए इलाज के लिए यूज किया जाता है। कंपोजिशन की बात करें तो ये डाइफेनहाइड्रामाइन होता है इसमें, जो अपने एलर्जी के लिए यूज होता है। अब यूज की बात करें किस किस में यूज होता है, तो ये त्वचा की एलर्जी के लिए, त्वचा में जलन वगैरह के लिए और धूप की कालिमा के लिए यूज में होता है। और भी ऐसे घमौरिया वगैरह के लिए भी इस लोशन का यूज कर सकते हैं। अब डोज की बात करें तो डोज यानी कि दिन में दो बार इसे लगाना चाहिए अच्छे तरह से, यानी कि कपड़े की सहायता या क्लोथ की सहायता से अच्छे से साफ करके लगाना चाहिए। सेकंड की बात करें levocetirizine. Levocetirizine ये घमौरियों में एलर्जी को ठीक करने के लिए यूज में लिया जाता है और इसमें कंपोजिशन की बात करें तो levocetirizine होता है। यूजेस की बात करें तो ये एलर्जी के लिए और खुजली के लिए यूज में ली जाती है। डोज की बात करें तो डोज में इसमें वन tablet बीडी यानी कि एक tablet सुबह और एक tablet शाम को लेनी चाहिए। यदि आपको एलर्जी यानी कि ज़्यादा हो चुकी हो रखी है तो आप इसे तीन टाइम भी कर सकते हैं, यानी कि एक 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 tablet तीनों टाइम भी यूज ले सकते हैं। अब बात करते हैं एक क्रीम है, यानी कि किसी स्थान पर यदि आपकी ज़्यादा घमौरिया वगैरह हो जाती है तो इस पर क्रीम लगाने के लिए हमने एक एंटीबायोटिक क्रीम आपके लिए लाए हैं, वो है यानी कि सोफियामाइसिन सोफियामाइसिन क्रीम होती है। ये क्रीम यानी कि बैक्टीरियल इन्फेक्शन के लिए यूज में ली जाती है और ये बैक्टीरिया के रिलेटेड इन्फेक्शन को ठीक करती है। ये एक प्रकार की एंटीबायोटिक होती है, इसमें एंटीहिस्टामिन पाया जाता है। कंपोजिशन की बात करें तो फ्रेमिसेटिन यानी कि इसमें one percent weight by weight by weight पाया जाता है। यूज की बात करें तो इसमें बैक्टीरियल संक्रमण संक्रमण के लिए तो यूज होती है, लेकिन इसमें अपने यानी कि आंखों की पलकों के आसपास में यदि फुंसियाँ वगैरह होती है तो आप इसके लिए भी आप इस क्रीम को यूज कर सकते हैं। और ये संक्रमण यानी कि अपने बैक्टीरियल संक्रमण हो जाता है गमोनियों के साथ, तो इसमें भी आप इस यानी कि क्रीम का यूज कर सकते हैं। ये क्रीम ज़्यादा महंगी नहीं है और इन मैं जो भी आपको क्रीम tablet एंड पाउडर बताता हूँ इनके कोई ज़्यादा side effect नहीं है और ये आसानी से अपने मार्केट में मिल जाती है। अब चौथे यानी कि पाउडर की बात करें तो मैंने पिछले वीडियो में आपको बताया था Clocip powder के बारे में, तो आप Clocip powder पाउडर को आप यूज कर सकते हैं। खासकर जो नाइसिल पाउडर, डर्मिकूल पाउडर, ये ओनली सतह को कूल करने के लिए होते हैं, ना कि घमौरिया वगैरह के के Treatment के लिए आप इन्हें यूज कर सकते हैं, बिल्कुल भी नहीं। ये अपने वापस घमौरियों को बढ़ाते हैं यानी कि इंक्रीज करते हैं, ना कि डिक्रीज करते हैं। तो आप इन यानी कि खुशबूदार पाउडर का यूज ना करें। अब बात करते हैं Clocip powder. ये एक प्रकार का एंटी फंगल पाउडर होता है जो घमौरियों के इलाज के लिए, कट वगैरह के लिए, fungal infection के लिए यूज में लिया जाता है। कंपोजिशन की बात करें तो क्लोट्रिमाजोल इसमें one percent weight by weight पाया जाता है। यूजेस की बात करें तो फंगल संक्रमण के लिए तो यूज होता है, लेकिन ये कैंडिडियासिस तो आप जानते होंगे, ये एक यानी कि जो अपने प्राइवेट पार्ट्स होते हैं उनमें एलर्जी होती है। इसे, इस डिजीज़ को अपन कैंडिडिआसिस कहते हैं। जो खुजली, जो खुजली यानी कि बार बार चलती रहती है उसे जो खुजली कहते हैं। गमोरियों के लिए तो यूज में होती ही है। आई होप आज का वीडियो आपको अच्छी तरह से समझा, समझ में आया होगा। आप इसे अपने फ्रेंड सर्किल एंड रिलेशन को ज़रूर सेंड कीजिए, क्या पता हमारे वीडियो से आपको लाभ मिले। अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।